आजादी के बाद किसी भी दल के संसत के घर से इतनी बड़ी मात्रा में कैस नहीं पकड़ी गई होगी। कॉंग्रेस का मौन तो हमें समझ में आता है क्योंकि इनकी फितरत ही ब्रश्टाचार की है। अब मुझे समझ में आ रहा है कि मोदी जी के खिलाप ये जो एक प्रचारा भ्यान चला कि एजन्सों का दूरूपयों हुए है वो क्यों चलाएगा। मुझे तो बड़ा आस्चर्य है आजादी के बाद किसी भी दल के संसत के घर से इतनी बड़ी मात्रा में कैस नहीं पकड़ी गई होगी। सेकडो करोडो रूपय का कैस संसत के घर से मिलता है और पूरा इंडी एलाइंस मौन है इस करप्शन पर। मैं तो पूछना चाहूंगा इनके साथियों को। कॉंग्रेस का मौन तो हमें समझ में आता है क्योंकि इनकी फित्रत ही ब्रश्टाचार की हैं। परन्तु चाहे त्रिनुमल कॉंग्रेस हो, चाहे जेडी यू हो, चाहे रजेडी हो, इस सारे दल डियेम के सहीद चुप बैठे हैं। सफा भी चुप बैठी हैं, कोई रियेक्शन नहीं। अब मुझे समझ में आ रहा है कि मोदी जी के खिलाप ये जो एक प्रचार भ्यान चला, कि इजन्सों का दुरूप योग हुए है, वो क्यों चलाएगा। क्योंकि इनके जहन में डर था कि हमारे करप्शन के सारे कच्चे चिठे खुल जाएंगे। और मैं मानता हूँ कि ये उचिती ही हुआ है जिस प्रकार से इतनी विपूल मातरा में ब्रश्टाचा जारखन जैसे गरीब राज्यमे हो रहा है, वो आँख खुलने वाला है। और ये जो राजनितिक प्रपोगंडा करते हैं एजन्सियों के दुरूपयोग का, उनको ये अपने आप ही उनके ही कृत्य से जवाब मिल गया है। ये मसले को बहुत नीचे तक इस देश के जन जन तक ले जाएगी और जागरुता लाने का प्रयास करेगी। हमारी लड़ाई 2014 से भ्रष्टाचार के खिलाप है, धेर सारे कदम नरेंद्र मोधी सरकार ने उठाये हैं, प्रधानमंत्री जी ने उठाये हैं। और इस दिशा में हम जन जागरुती लाकर इसको जरूर लोगों तक पहुंचाएं। हुआएं।